इथ से पहले बकरों की तलाश शुरू ऑप्या? अजमे की बुराज गाओं में रहने वाले कान सिंग रावत जो की काफी वक्से तारगड पर बकरिया चराने का काम करता है और बकरों को पाल कर बेचता है कान सिंग रावत के बतीजे ने बताया कि उसका चाचा जब बकरे को बेचने के लिए दर्गा बजाल ले गया तो खादीम और वहां के मोजुत लोगों ने बकरे पर लेके अल्ला और उसके प्यारे हबीब का नाम देखकर बकरे को चुम और प्यार किया कान सिंग के बतीजे ने बताए कि उसे और उसके परिवार को उर्दू नहीं आती इसलिए उन्हें बकरे पर लिके नाम का पता नहीं चल पाया था कान सिंग के भतीजे ने बताया कि इस खूबसूरत और बरकती बकरे की अब तक लोगों ने डेट से दो लाक रुपे तक की कीमत लगा दिये लेकिन वो इस बकरे की कीमत गैरा लाक रुपे मांग रहा है उस तरीके से इसलाम के अंदर या मुहमद या अल्ला जो लिखावा इसको पर बहुत बड़ी चीज है इसमें तो काफसार लोगों ने इसके कीमत लगई वैसे तो लोगों ने का किसी कीमत नहीं फिर भी कोई एक लाक कोई दो लाक की बोल के गए कि हमें देदो अगर उपी विचार नहीं है बेचने का बड़े प्यार सपाला इसमें पेटे की तरह है और फिलाल अभी इसके हमने ग्यारा लाग डिमांड रखिए जो ग्यारा लाग रुपा हमें देना को राजी हम दे देंगे बखरे को वाकि हम भी खुश है कि मतलों ऐस करामाती में बखरी में जनम लिया प्रेट से बखी बोराज में रहते हम अरगड के पाड़ में पास में